Hello everyone, welcome again in learn with dritiman. बच्चों, आज हम स्टार्ट कर रहे हैं क्लास 10 चैप्टर नंबर 8, जो कि geography का फर्स्ट चैप्टर है 10th क्लास का और जिसका नाम है जल संसाधन। यह एग्जाम के हिसाब से काफ़ी इंपॉर्टेंट होगा, तो चलिए बिना देरी के स्टार्ट करते हैं हमेशा की तरह। क्वेश्चन नंबर 1 है आपका, पृथ्वी पर धरातलीय क्षेत्रफल का कितना प्रतिशत जल पाया जाता है? पृथ्वी पर, पृथ्वी पर जो टोटल धरातलीय क्षेत्र है उसमें कितना प्रतिशत जल पाया जाता है? तो उसमें सेवेंटी परसेंट, 71% जल पाया जाता है, 29% स्थल पाया जाता है। इस चीज़ से हम छोटी क्लास से इस चीज़ को पढ़ते आ रहे हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन, पृथ्वी के संपूर्ण जल का कितना प्रतिशत महासागरों में स्थित है? पृथ्वी में जो 71% जल पाया जाता है उसमें जो संपूर्ण जल को अगर 100% मान लिया जाए तो महासागरों में कितना प्रतिशत है? तो 97% जो जल है वो महासागरों में पाया जाता है। और महासागरों का जल कैसा होता है? खारा पानी होता है। तो मतलब जो टोटल जल है पृथ्वी का उसमें से 97% यानी 97% तो खारा ही है, है ना। नेक्स्ट क्वेश्चन, पृथ्वी पर उपलब्ध महासागरीय जल के सिवाय यानी खारे पानी के अतिरिक्त जल किस रूप में पाया जाता है? जो पृथ्वी पर उपलब्ध महासागरीय जल के सिवाय जो अतिरिक्त जल है, खारे पानी के अतिरिक्त जल है, वो किस रूप में पाए जाते हैं? तो मुख्य रूप से तो खारा जल जो है वो महासागरों में ही पाया जाता है, कुछ झीलें भी आती हैं खारे पानी के तहत, लेकिन अगर उनको माइनर माना जाए तो कितना जल जो है वो खारा नहीं है, यानी शुद्ध जल के रूप में देखा जाता है। तो 69% जो है हिम रूप में है, जो टोटल 97% तो क्या है टोटल आपका खारा पानी, उसमें जो 3% है वो आपका शुद्ध जल है। जो शुद्ध जल जो 3% है उसको 100% मान लिया जाए तो उसमें से 69% हिम रूप में यानी बर्फ के रूप में है, 30% भूमिगत है यानी जल जमीन के अंदर बहता है, और शेष 1% जल जो हमें पेयजल की व्यवस्था भी करता है, सिंचाई भी हमें उससे करनी है और आर्थिक क्रियाओं के लिए भी हमें उसको यूज करना है। तो देखिए कितनी कम मात्रा जल की अवेलेबल है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए, भारत में कुल उपयोग योग्य जल कितना है? भारत में कुल उपयोग योग्य जल कितना है? कितना जल है जो उपयोग किया जा सकता है? तो वह है 1869 बिलियन क्यूबिक मीटर जल, यानी अठारह सौ उनहत्तर बिलियन क्यूबिक मीटर जल है जो भारत में कुल उपयोग योग्य जल माना जाता है। नेक्स्ट क्वेश्चन, भारत में उपयोग किया जाने वाला कुल जल 1123 बिलियन क्यूबिक मीटर का कितना भाग सतही जल है?
जो आपके भारत में टोटल जल 1123 यानी 1123 बिलियन क्यूबिक मीटर का जो जल है वो भाग यूज़ किया जाता है, उसमें सतही भाग कितना है उसका? तो सतही भाग 690 बिलियन क्यूबिक मीटर जल है, जो कि कैसा है? सतही जल है, यानी सतह के ऊपर पाया जाता है। शेष 433 बिलियन क्यूबिक मीटर भूजल है, यानी धरती के अंदर पाया जाता है 433 बिलियन क्यूबिक जो हमारे भारत देश में यूज़ किया जाता है। नेक्स्ट क्वेश्चन, सन 2000 में भारत में जल की कितनी आवश्यकता संभावित बताई गई थी? सन 2000 में भारत में जल की कितनी आवश्यकता संभावित बताई गई थी? तो इसका आंसर है 635 बिलियन क्यूबिक मीटर जल की आवश्यकता बताई गई थी 2000 में। नेक्स्ट क्वेश्चन, सन 2025 में भारत में जल की कितनी आवश्यकता संभावित बताई गई है? सन 2025 में भारत की जल की कितनी आवश्यकता संभावित बताई गई है? तो ये आपका 1023 बिलियन क्यूबिक मीटर जल है। आपका कितना है? 1023 बिलियन क्यूबिक मीटर जल। नेक्स्ट क्वेश्चन, भारत के प्रथम प्रधानमंत्री जवाहरलाल नेहरू ने किसे आधुनिक भारत का मंदिर कहा था? ये देखिए काफी इंपॉर्टेंट है, बहुत सारे एग्जाम्स में आ भी चुका है और ये फिर से भी आ सकता है। और ये आप छोटी क्लास में आपने इसको देखा है। तो भारत के जो प्रथम प्रधानमंत्री थे जवाहरलाल नेहरू, उन्होंने आधुनिक भारत का मंदिर किसे कहा था? तो इसे बहुउद्देशीय जल परियोजनाओं को कहा था। बहुउद्देशीय जल परियोजना को मुख्यतः बांधों के लिए इस वक्त का यूज किया था आधुनिक भारत का मंदिर। नेक्स्ट क्वेश्चन, भारत में केंद्र सरकार द्वारा किन परियोजनाओं को क्रियान्वयन किया जा रहा है? भारत में केंद्र सरकार द्वारा किन जल परियोजना का क्रियान्वयन किया जा रहा है? तो ये मुख्य जो जल परियोजनाएँ वो हैं भाखड़ा नांगल, रिहंद, दामोदर, हीराकुंड, कोसी, टिहरी आदि जो मुख्य परियोजनाएँ हैं जिनका भारत केंद्र सरकार द्वारा डायरेक्टली क्रियान्वयन किया जा रहा है। नेक्स्ट क्वेश्चन, तुंगभद्रा परियोजना किन राज्यों द्वारा संचालित की जा रही है? तुंगभद्रा जो परियोजना है किन राज्यों के द्वारा संचालित की जा रही है? तो ये संयुक्त तत्वावधान है आंध्र प्रदेश और कर्नाटक का। आंध्र प्रदेश राज्य और कर्नाटक राज्य की जो सरकारें हैं वो तुंगभद्रा परियोजनाओं में सम्मिलित हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन, सरदार सरोवर परियोजना किन राज्यों की संयुक्त परियोजना है? सरदार सरोवर परियोजना जो है वो किन राज्यों की संयुक्त परियोजना है? तो ये आपकी गुजरात, मध्य प्रदेश और राजस्थान की संयुक्त परियोजना है। सरदार सरोवर जो परियोजना है वो गुजरात, मध्य प्रदेश और राजस्थान की संयुक्त परियोजना है। नेक्स्ट क्वेश्चन, गंडक परियोजना किन राज्यों की संयुक्त परियोजना है? गंडक परियोजना जो है, गंडक नदी पर जो परियोजना निर्मित की गई है वो किन राज्यों की संयुक्त परियोजना मानी गई है? तो गंडक नदी पर जो परियोजना है वो है बिहार और उत्तर प्रदेश की संयुक्त परियोजना मानी जाती है। गंडक परियोजना बिहार और उत्तर प्रदेश राज्यों की संयुक्त परियोजना है। नेक्स्ट क्वेश्चन, मच्छकुंड परियोजना किन राज्यों का संयुक्त प्रयास है? मच्छकुंड परियोजना किन राज्यों का संयुक्त प्रयास है? तो किन का है? आंध्र प्रदेश और उड़ीसा का। आंध्र प्रदेश और उड़ीसा का। नेक्स्ट क्वेश्चन, नागार्जुन सागर परियोजना किस राज्य सरकार द्वारा संचालित किया जाती है? नागार्जुन सागर परियोजना जो है वो किस राज्य सरकार द्वारा संचालित की जाती है? तो ये आपके आंध्र प्रदेश सरकार द्वारा संचालित की जाती है। आंध्र प्रदेश जो राज्य है उसके द्वारा नागार्जुन सागर परियोजना संचालित की जाती है। नेक्स्ट क्वेश्चन, मयूराक्षी तथा फरक्का परियोजनाओं का किस राज्य सरकार द्वारा संचालित किया जाता है? मयूराक्षी और फरक्का जो परियोजनाएँ हैं उनका संचालन किस राज्य सरकार द्वारा होता है? पश्चिम बंगाल द्वारा। पश्चिम बंगाल के द्वारा मयूराक्षी और फरक्का परियोजनाओं का संचालन किया जाता है। नेक्स्ट क्वेश्चन, भारत देश की सबसे बड़ी जल परियोजना कौन सी है? भारत देश की सबसे बड़ी जल परियोजना कौन सी है? तो हम जानते हैं जो भाखड़ा नांगल डैम है, भाखड़ा नांगल जो है 1948 से जो उन्नीस तक इस परियोजना पर कार्य मुख्यतः किया गया, तो इसका निर्माण किया गया था भाखड़ा नांगल डैम का। ये देश की सबसे बड़ी जल परियोजना मानी जाती है। नेक्स्ट क्वेश्चन, भाखड़ा नांगल कहाँ पर स्थित है? भाखड़ा, ये देखिए ये क्वेश्चन काफी, भाखड़ा नांगल है, हीराकुंड है, इनसे कंसर्निंग जो क्वेश्चन है, सरदार सरोवर है, ये जो छोटे छोटे डैम्स हैं इनके बारे में बहुत ज़्यादा क्वेश्चन पुटअप किए जाते हैं, तो इनका आप निश्चित रूप से डेटा याद रखिएगा। भाखड़ा नांगल कहाँ पर स्थित है? तो ये सतलज नदी पर हिमाचल प्रदेश में बिलासपुर के निकट स्थित है। सतलज नदी पर किस नदी पे है? सतलज नदी पे है, हिमाचल प्रदेश राज्य में है और बिलासपुर के निकट ये है Bhakra Nangal dam. Next question, Bhakra Nangal किन राज्यों की संयुक्त परियोजना है? भाखड़ा नांगल जो है वो किन राज्यों की संयुक्त परियोजना है? तो आपका पंजाब, हरियाणा और राजस्थान का संयुक्त परियोजना है ये। किसकी? पंजाब, हरियाणा तथा राजस्थान। नेक्स्ट क्वेश्चन, भाखड़ा नांगल परियोजना का उद्देश्य क्या है? भाखड़ा नांगल जो परियोजना है उसका उद्देश्य क्या है? तो भाखड़ा नांगल परियोजना का उद्देश्य है सतलज व यमुना के जो मध्यवर्ती इलाके हैं उनमें सिंचाई, विद्युत और पेयजल आपूर्ति। सतलज व यमुना के जो मध्यवर्ती भाग हैं उनमें सिंचाई, विद्युत और पेयजल आपूर्ति, यही इसका मुख्य उद्देश्य है। नेक्स्ट क्वेश्चन, भाखड़ा नांगल परियोजना के तहत कितने बाँध व कहाँ बनाए गए हैं? भाखड़ा नांगल परियोजना के तहत कितने बाँध व कहाँ बनाए गए हैं? तो देखिए भाखड़ा बाँध जो खुद है सबसे मुख्य, वो 518.16 मीटर लंबा और एक सौ सड़सठ पॉइंट चौंसठ मीटर ऊंचा है। दूसरा है नागल बाँध जो भाखड़ा से तेरह किलोमीटर नीचे है। इसके अतिरिक्त जल को संचित करने हेतु भी निर्मित किए गए हैं। तो मुख्य जो बाँध कौन से हैं? भाखड़ा और नांगल, ये दो अलग अलग डैम हैं। ठीक है, भाखड़ा ऊपर बनाया गया है, ये करीबन पाँच सौ अट्ठारह पॉइंट कितना पाँच सौ अट्ठारह पॉइंट सोलह मीटर लंबा है और एक सौ सड़सठ पॉइंट चौंसठ मीटर ऊंचा है। इसी तरह नागल बाँध है जो भाखड़ा से करीबन तेरह किलोमीटर नीचे बनाया गया है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए, विश्व का सीमेंट कंक्रीट से निर्मित सीधा खड़ा सबसे बड़ा बाँध कौन सा है? देखिए विश्व का जो सबसे सीधा खड़ा और सीमेंट कंक्रीट से निर्मित कोई बाँध है, वो सबसे बड़ा कोई बाँध है तो वो कौन सा है? भाखड़ा बाँध है। भाखड़ा ना जो बाँध है विश्व का सबसे, विश्व का सीमेंट कंक्रीट से निर्मित सीधा खड़ा सबसे बड़ा बाँध माना जाता है। नेक्स्ट क्वेश्चन, भाखड़ा नांगल से किन नहरों को विकसित किया गया है? भाखड़ा नांगल से किन नहरों को विकसित किया गया है? तो भाखड़ा नहर, सरहिंद नहर, नागल नहर, बिस्त दोआब नहर और नरवाना नहरें, ये सभी क्या हैं? ये भाखड़ा नांगल से निकली हुई नहरें हैं। भाखड़ा नहर, सरहिंद नहर, नागल नहर, बिस्त दोआब नहर और नरवाना नहरें। नरवाना नहरें काफी इंपॉर्टेंट है सिंचाई के लिए। नेक्स्ट क्वेश्चन, भाखड़ा नांगल परियोजना में कितने विद्युत गृहों का निर्माण किया गया है? भाखड़ा नांगल परियोजना में कितने विद्युत गृहों का निर्माण किया गया है? तो ये देखिए, भाखड़ा विद्युत गृह, नांगल विद्युत गृह, कोटला तथा गंगवाल में दो विद्युत उत्पादन केंद्र बनाए गए हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन, स्वतंत्र भारत की पहली जल परियोजना कौन सी है? स्वतंत्र भारत की पहली जल परियोजना कौन सी है? देखिए, जो आपका भाखड़ा नांगल डैम परियोजना थी वो स्वतंत्र भारत से पहले से स्टार्ट हो चुकी थी, लेकिन स्वतंत्र भारत की पहली जल परियोजना कौन सी है? दामोदर घाटी परियोजना। दामोदर घाटी परियोजना स्वतंत्र भारत की पहली जल परियोजना है जो 1948 में स्टार्ट हुई थी। पश्चिम बंगाल और झारखंड की संयुक्त परियोजना ये मानी जाती है। पश्चिम बंगाल और झारखंड की संयुक्त परियोजना है ये। नेक्स्ट क्वेश्चन, पश्चिम बंगाल का शोक किसे कहा जाता है? पश्चिम बंगाल जो है उसका शोक किसे कहा जाता है? यह है दामोदर नदी, क्योंकि दामोदर नदी को जब तक ऑर्गेनाइज नहीं किया गया तब तक ये बाढ़ का हर वार्षिक मतलब वार्षिक रूप से बहुत बड़े का, जनहानि का कारण बनती थी, बाढ़ आ जाती थी, इसमें बहुत सारा क्षेत्र तहस नहस हो जाता था, इसलिए वजह से इसको पश्चिम बंगाल का शोक कहा जाता था। लेकिन फिलहाल ये ही वरदान साबित हो चुकी है, है ना। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए, दामोदर नदी से बाढ़ प्रभावित क्षेत्र कितना है? दामोदर नदी से बाढ़ प्रभावित क्षेत्र कितना है? तो ये अठारह हजार वर्ग किलोमीटर के लगभग जो क्षेत्र है वो दामोदर नदी से बाढ़ प्रभावित रहा है। नेक्स्ट क्वेश्चन, दामोदर नदी का किन स्थानों से बहती है? दामोदर जो नदी है वो किन स्थानों से बहती है? तो छोटा नागपुर के पठार के पूर्व की ओर बिहार, झारखंड में 290 किलोमीटर तथा पश्चिम बंगाल में 240 किलोमीटर बहकर हुगली नदी में गिरती है। ठीक है, इस चीज को आप याद रखिएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन, दामोदर नदी की सहायक नदियां कौन सी हैं? दामोदर जो नदी है उसकी सहायक नदियां कौन सी हैं? तो बाराकर, बोकारो और कोनार, ये तीनों ही काफी इंपॉर्टेंट हैं। बाराकर, बोकारो और कोनार, ये तीनों दामोदर नदी की सहायक नदियां हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन, भारत द्वारा दामोदर घाटी निगम डीवीएस की स्थापना अमेरिका की किस परियोजना के प्रारूप पर आधारित है? ये क्वेश्चन आ चुका है, इसको आप एक बार अच्छे से देख लीजिएगा। भारत द्वारा दामोदर घाटी निगम डीवीएस की स्थापना अमेरिका की किस परियोजना के प्रारूप पर आधारित है? यानी अमेरिका की ऐसी ही कोई परियोजना थी जिसके ऊपर दामोदर घाटी परियोजना का स्टार्टअप ये हुआ था। तो कौन सी थी वो? टेनेसी घाटी परियोजना है अमेरिका की, उसके आधार पर जो टीवीसी के तौर पर जानी जाती है टेनेसी घाटी परियोजना, उसी तरीके से दामोदर घाटी निगम की स्थापना की गई थी। नेक्स्ट क्वेश्चन, दामोदर घाटी परियोजना के तहत कितनी लंबी नहर प्रणाली का विकास किया गया है? दामोदर घाटी परियोजना के तहत कितनी लंबी नहर प्रणाली का विकास किया गया है? तो ये आपके 2500 किलोमीटर लंबी नहरों का विकास इसमें किया गया है। नेक्स्ट क्वेश्चन, दामोदर घाटी परियोजना के तहत कितने जल विद्युत गृहों का निर्माण किया गया है? दामोदर घाटी परियोजना के तहत कितने जल विद्युत गृहों का निर्माण किया गया है? तो कितने जल विद्युत गृह हैं? बोकारो, चंद्रपुर, दुर्गापुर में तीन जल विद्युत गृहों का निर्माण यहाँ पर किया गया है। दामोदर घाटी परियोजना के तहत बोकारो, चंद्रपुर व दुर्गापुर में तीन जल विद्युत गृहों का निर्माण किया गया है। नेक्स्ट क्वेश्चन, दामोदर घाटी परियोजना के अंतर्गत कितने बांधों का निर्माण किया गया है? दामोदर घाटी परियोजना के अंतर्गत कितने बांधों का निर्माण किया गया है? तो ये आपके हैं मैथान, बाल पहाड़ी, तिलैया बाँध जो बाराकर नदी पे हैं ये सारे, बोकारो बाँध बोकारो नदी पर है, कोनार बाँध कोनार नदी पर है और अघर, बरमो, बाल पहाड़ी, आठ बाँध, दुर्गापुर अवरोधक बाँध ये सभी कहाँ पे हैं? ये दामोदर नदी पर हैं। तो इस तरीके से आपने देखे कितने बाँध निर्माण निर्मित किए गए हैं दामोदर घाटी परियोजना के तहत। नेक्स्ट क्वेश्चन, उड़ीसा का शोक किसे कहा जाता है? उड़ीसा का शोक किसे कहा जाता है? महानदी को। जैसे आपकी पश्चिम बंगाल का शोक दामोदर को कहा जाता है, उसी तरह उड़ीसा का शोक महानदी को कहा जाता है, क्योंकि ये भी यहाँ पर बाढ़ का कारक थी। ये हर वार्षिक तौर पे बहुत बड़ी बाढ़ इसमें आ जाती थी और जैसे ही सूखता था तो वहाँ सूखा हो जाता था, अकाल पड़ जाता था, तो इस वजह से इसको उड़ीसा का शोक कहा जाता है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए, हीराकुंड परियोजना को किस राज्य में स्थापित किया गया है? हीराकुंड परियोजना को किस राज्य में स्थापित किया गया है? तो देखिए हीराकुंड जो परियोजना है वो संबलपुर के 14 किलोमीटर ऊपर उड़ीसा में स्थापित किया गया है महानदी पर। महानदी जो कि उड़ीसा का शोक कहा जाता था, अब वहां पर सिंचाई का बहुत बड़ा माध्यम भी है। तो हीराकुंड परियोजना जो है संबलपुर के 14 किलोमीटर ऊपर उड़ीसा में स्थापित किया गया है और महानदी के ऊपर इस हीराकुंड परियोजना को स्थापित किया गया है, हीराकुंड बांध। नेक्स्ट क्वेश्चन, विश्व के सबसे लंबा बांध कौन सा है? विश्व का जो सबसे लंबा बांध है वो कौन सा है? तो वो हीराकुंड बांध परियोजना के तहत बनाया हुआ बांध जो है हीराकुंड बांध, वो ही विश्व का सबसे लंबा बांध है। नेक्स्ट क्वेश्चन, हीराकुंड परियोजना को कितनी लागत द्वारा निर्मित कराया गया है? हीराकुंड परियोजना जो थी उसमें कितनी लागत लगी थी? तो मात्र अड़सठ किलो करोड़ रुपए उस वक्त लगे थे। अड़सठ करोड़ यानी 68 करोड़ रुपए उस वक्त लगे थे हीराकुंड परियोजना के तहत। नेक्स्ट क्वेश्चन, हीराकुंड बांध की लंबाई कितनी है? हीराकुंड बांध की लंबाई कितनी है? तो हीराकुंड बांध है जो कि विश्व का सबसे बड़ा, सबसे लंबा बांध है और उसकी लंबाई 4801 मीटर यानी लगभग लगभग 5 किलोमीटर के इक्विवेलेंट है और 810 करोड़ घन मीटर जल संचित करने की इसकी कैपेसिटी है। 810 करोड़ घन मीटर जल संचित करने की इसकी कैपेसिटी है। नेक्स्ट क्वेश्चन, महानदी कहाँ से निकलती है? महानदी जो है वो कहाँ से निकलती है? तो हम जानते हैं छत्तीसगढ़ में बस्तर की जो पहाड़ियाँ हैं वहाँ से महानदी का उद्भव होता है। छत्तीसगढ़ में बस्तर की पहाड़ियों से महानदी का उद्गम होता है। नेक्स्ट क्वेश्चन, हीराकुंड परियोजना में हीराकुंड बाँध के अतिरिक्त अन्य कौन से बाँध का निर्माण किया गया है? हीराकुंड परियोजना में हीराकुंड बाँध के अतिरिक्त अन्य कौन से बाँध का निर्माण किया गया है? तो कौन सा बाँध के निर्माण किया गया है? टिकरपाड़ा व नराज का। हीराकुंड परियोजना में हीराकुंड बाँध के अलावा टिकरपाड़ा व नराज का जो बांधे हैं इनका भी निर्माण किया गया है। नेक्स्ट क्वेश्चन, हीराकुंड परियोजना को कितने चरणों में पूरा किया गया है? हीराकुंड परियोजना जो है उसको कितने चरणों में पूरा किया गया है? तो हीराकुंड जो परियोजना है वो दो चरणों में पूरी हुई है, है ना। हीराकुंड परियोजना में प्रथम चरण के तहत कौन से कार्य किए गए? हीराकुंड परियोजना को हमने देखा कि दो चरण में पूरी हुई है, तो उसके प्रथम चरण में कौन से कार्य किए गए हैं? तो हीराकुंड के प्रथम चरण में हीराकुंड बाँध निर्माण करवाया गया। उसके अतिरिक्त दाहिनी ओर से बोरागढ़ बोरगढ़ नहर और दाईं ओर से सेसन व संबलपुर नहर प्रणाली विकसित की गई, है ना। दाहिनी ओर बोरगढ़ नहर व दाईं ओर सेसन व संबलपुर नहर विकसित की गई। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए, हीराकुंड परियोजना में प्रथम चरण के तहत कौन से कार्य किए गए? हीराकुंड परियोजना जो दो चरणों में पूरी हुई थी उसके जो प्रथम चरण था उसके तहत कौन से कार्य किए गए हैं? तो हीराकुंड बाँध का निर्माण करवाया गया, दाहिनी ओर से बोरगढ़ नहर निकाली और बाईं ओर से सेसन और संबलपुर नहर प्रणाली विकसित कर दी गई। ये कार्य प्रथम चरण में किया गया। नेक्स्ट क्वेश्चन, हीराकुंड परियोजना में द्वितीय चरण के तहत क्या कार्य किए गए? हीराकुंड का जो द्वितीय चरण था उसके तहत क्या कार्य किए गए? तो चार विद्युत गृहों का निर्माण इस चरण के तहत करवाया गया था। हीराकुंड परियोजना में द्वितीय चरण में चार विद्युत गृहों का निर्माण कराया गया था। तो बच्चों ये काफ़ी ज़्यादा लंबा हो जाएगा, तो इसी वीडियो को यहीं पे हम करते हैं समाप्त। तो मिलते हैं इसी चैप्टर के नेक्स्ट पार्ट के साथ, तब तक के लिए थैंक यू।